हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel. और आज हम इस वीडियो में कवर अप करेंगे क्लास नाइन के चैप्टर नंबर थ्री की एक्सरसाइज 3.2 का लेवल वन फ्रॉम RD Sharma. तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपको कह रहा है रैशनलाइज का डिनोमिनेटर। रैशनलाइज का यहाँ पर मतलब होता है कि अगर कोई ऐसा नंबर जो आपका विद इन रूट हो और वो डिनोमिनेटर में हो तो उसको हम रिमूव करेंगे with the help of rationalisation. अब इसको कैसे करते हैं तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। फर्स्ट पार्ट आपको गिवन है थ्री बाय रूट फाइव, और कभी भी अगर आपका कोई नंबर सिंगल टर्म और वो रूट में हो तो हम क्या करेंगे, उसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे और उसी नंबर से हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। जैसे कि यहाँ पर नंबर था रूट फाइव, तो हमने रूट फाइव से मल्टीप्लाई किया, रूट फाइव से डिवाइड किया। अब जो ऊपर वाला नंबर है वो उससे मल्टीप्लाई होगा तो ये आपका बन गया three root five. Root five into root five, आपके यहाँ पर सेम नंबर आपके दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है, that mean इसको हम लिखेंगे रूट फाइव का होल स्क्वायर, और स्क्वायर क्या करेगा, रूट को कैंसिल आउट, तो ये आपका बन गया three root five whole divided by five. तो ये आपका क्या बन गया, फाइनल आंसर। सेकंड पार्ट आपको दे रखा है three by two root five. तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो एक नंबर आपका नॉन रूट वाला है और एक आपका रूट में, तो मतलब हम सिर्फ इसी नंबर को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई और डिवाइड। तो अगर हम यहाँ पर लिखते हैं कि two root five multiply by root five upon root five, तो ये आपका नंबर बन गया थ्री इंटू रूट फाइव, ये आपका बन गया three root five whole divided by root five into root five आपका बन जाएगा रूट फाइव का होल स्क्वायर। टू आपका एज it is रहेगा, तो ये आपका नंबर बन गया three root five whole divided by two into five, क्योंकि स्क्वायर क्या करेगा, रूट को कैंसिल आउट, तो आपका फाइनल आंसर आ गया three root five whole divided by ten. तो ये आपका बन गया फाइनल आंसर। नेक्स्ट पार्ट देखिए, आपको दे रखा है वन बाय रूट ट्वेल्व, तो नीचे आपका नंबर दे रखा है रूट ट्वेल्व और वो आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है और वो आपका रूट में है, तो that mean हम इसी नंबर से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे और इसी नंबर को डिवाइड करेंगे, और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, rationalisation. अब रूट ट्वेल्व आपका क्या होगा, वन से मल्टीप्लाई, तो ये आपका एज it is आ जाएगा, और नीचे आपका root twelve into root twelve मतलब रूट ट्वेल्व का होल स्क्वायर, और स्क्वायर क्या करेगा, रूट को कैंसिल आउट, तो ये आपका बन गया रूट ट्वेल्व अपॉन ट्वेल्व, तो ये आपका बन गया फाइनल आंसर। नेक्स्ट पार्ट देखिए, पार्ट नंबर फोर, यहाँ पर आपको नंबर दे रखा है root two upon root five. ऊपर आपका रूट वाला नंबर हो तो डजेंट मैटर, आपको सिर्फ ये देखना है कि क्या आपका नंबर डिनोमिनेटर में रूट वाली है या नहीं। अगर है तो हम क्या करेंगे, उसी नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे और उसी नंबर को डिवाइड। अब ये दोनों नंबर आपके क्या है, with in root, that means ये आपके विद इन रूट आपस में मल्टीप्लाई होंगे, तो फाइव टू या टेन और वो आपका रूट में आ जाएगा। Root five into root five मतलब रूट फाइव का होल स्क्वायर, स्क्वायर क्या करेगा, रूट को कैंसिल आउट, तो आपका फाइनल आंसर आ गया रूट टेन अपॉन फाइव।
नेक्स्ट पार्ट देखिए, आपको दे रखा है root two plus root five whole divided by root three. नीचे आपका अगर ध्यान से देखो ना नंबर सिर्फ रूट थ्री दे रखा है, तो that means हम उसी नंबर को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे और उसी नंबर को डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म्स आपकी कितनी दे रखी है, दो दे रखी है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, रूट थ्री को दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका नंबर बन जाएगा root two into root three plus root five multiply by root three whole divided by root three का होल स्क्वायर। ये दोनों आपके नंबर क्या है रूट में, तो that mean इसको विद इन रूट मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स, और इसको भी हम विद इन रूट मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव थ्री जा fifteen whole divided by square क्या करेगा, रूट को कैंसिल आउट, तो ये आपका बन गया थ्री, तो फाइनल आंसर आपका क्या बन गया, root six plus root fifteen whole divided by three. Next part देखिए, आपको दे रखा है three root two by root five. तो अगर आप ध्यान से देखो तो आपका रूट फाइव नंबर डिनोमिनेटर में है, तो हम क्या करेंगे, इसी नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे और इसी नंबर से हम डिवाइड करेंगे। तो थ्री आपका नॉन रूट वैल्यू है तो ये आपकी एज it is आएगी। ये दोनों आपके नंबर रूट में है तो इसको हम विद इन रूट मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव टू जा ten whole divided by root five into root five आपका बन गया रूट फाइव का होल स्क्वायर। तो three root ten whole divided by square क्या करेगा, रूट को कैंसिल आउट, तो ये आपका क्या बन गया फाइनल आंसर। सेकंड क्वेश्चन देखिए, find the value up to three places of decimal, और आपको रूट टू, रूट थ्री और रूट फाइव और रूट टेन की वैल्यू आपको ऑलरेडी गिवन है, और आपको फर्स्ट पार्ट दे रखा है टू बाई रूट थ्री। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में से रूट वाली वैल्यू को रिमूव करेंगे with the help of rationalisation. तो हम सेम नंबर से को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, और सेम नंबर को हम क्या करेंगे, डिवाइड, जिससे हमारी रूट वाली वैल्यू रिमूव हो जाएगी। तो ये आपका नंबर बन गया two root three whole divided by three. अब रूट थ्री की वैल्यू आपको दे रखे है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, तो यहाँ पर हम उसकी वैल्यू पुटअप करेंगे तो two into one point seven three two whole divided by three. तो अगर मैं टू को वन पॉइंट सेवन थ्री से मल्टीप्लाई करता हूँ तो आपका नंबर आएगा three point four sixty four whole divided by three. और अगर मैं थ्री पॉइंट फोर सिक्सटी फोर को डिवाइड करता हूँ थ्री से तो आपका आंसर आ गया one point one five four five. तो आपका बन गया फाइनल आंसर। नेक्स्ट बात देखिए, आपको दे रखा है थ्री बाय रूट टेन। तो अगर यहाँ पर आप ध्यान से देखो तो रूट टेन आपकी वैल्यू डिनोमिनेटर में, तो सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, रिमूव करेंगे। तो इसी नंबर को हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, और इसी नंबर को डिवाइड। थ्री आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा रूट टेन से, तो आपको बन गया three root ten. Root ten into root ten, root ten का होल स्क्वायर। स्क्वायर क्या करेगा, रूट को कैंसिल आउट, तो आपका आंसर बन गया three root ten whole divided by ten. अब रूट टेन की वैल्यू आपको दे रखा है थ्री पॉइंट वन सिक्स टू, तो इसको यहाँ पर हम लिखेंगे और सबसे पहले हम इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर बनेगा nine point four eighty six whole divided by ten. अब ये पॉइंट इसका क्या लगेगा डेसिमल, तो आपका आंसर आ गया पॉइंट नाइन फोर एट सिक्स। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। नेक्स्ट बात देखिए, root five plus one whole divided by root two.
नीचे आपकी वैल्यू रूट में है तो that means इसको हम सबसे पहले रिमूव करेंगे with the help of rationalisation. तो हम क्या करेंगे, इसी नंबर से और इसी नंबर से डिवाइड करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे। अब ये रूट टू वाली वैल्यू अब क्या करेगी, अब ये दोनों नंबर से मल्टीप्लाई होगी तो आपका बन जाएगा root five multiply by root two plus one multiply by root two whole divided by root two into root two, root two का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो आपका फाइनल आंसर आया root ten plus root two whole divided by two, क्योंकि स्क्वायर क्या करेगा, रूट को कैंसिल आउट। अब आपके पास रूट टेन की वैल्यू गिवन है three point one six two, root two की वैल्यू है one point four one four whole divided by two. इन दोनों को प्लस किया तो आपका आंसर आ गया four point five seventy six whole divided by two. तो अगर मैं इससे डिवाइड करूँगा तो आपका आंसर आएगा two point two eight eight. Next part आपको गिवन है root ten plus root fifteen whole divided by root two. सबसे पहले आपने देखा कि डिनोमिनेटर में आपकी वैल्यू रूट टू है तो डैट में इसको हम रिमूव करेंगे। तो सेम नंबर से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई और सेम नंबर से हम डिवाइड करेंगे। अब ये रूट टू वाली वैल्यू क्या होगी, दोनों से मल्टीप्लाई होगी तो आपका आंसर आ जाएगा root two multiply by root ten plus root fifteen multiply by root two whole divided by root two का होल स्क्वायर। अब ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो आपका बन गया root twenty plus root thirty whole divided by square ने रिमूव कर दिया रूट को तो ये आपका बन गया टू। और अगर आप ध्यान से रखो तो रूट ट्वेंटी को हम लिख सकते हैं फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी प्लस रूट थर्टी को लिख सकते हैं ten into three whole divided by two. Four is a perfect square number तो आपका बाहर आ गया, तो अंदर क्या बच गया टू रूट फाइव प्लस इन दोनों रूट की वैल्यू हमें गिवन दे रखी है तो इसको हम सेपरेट लिखेंगे root ten into root three whole divided by two. अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर रूट की वैल्यू को पुटअप करेंगे तो आपका आंसर आएगा टू में multiply by two point two three six plus three point one six two multiply by one point seven three two whole divided by two. इसको हमने मल्टीप्लाई किया और ऐड किया तो आपका आंसर बनेगा four point four seventy two plus five point four seventy six whole divided by two. तो आपका आंसर आ गया nine point nine four eight whole divided by two. तो इसको अगर आप टू से डिडक्ट करोगे तो आपका आंसर आएगा फोर पॉइंट नाइन सेवेंटी फोर। तो नेक्स्ट पार्ट देखिए आपको दे रखा है two plus root three by three, और अगर आप ध्यान से देखो तो डिनोमिनेटर में आपकी कोई ऐसी वैल्यू नहीं है जो रूट में हो, तो मतलब इसमें हम डायरेक्टली वैल्यू को पुटअप करेंगे तो आपका आंसर आएगा two plus one point seven three two whole divided by three. सबसे पहले हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपका आंसर आएगा three point seven three two whole divided by three. अब इस नंबर को अगर थ्री से डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आएगा वन पॉइंट टू फोर फोर। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। नेक्स्ट पार्ट आपको दे रखा है root two minus one whole divided by root five. तो सबसे पहले हम रूट वाली वैल्यू को रिमूव करेंगे जो आपका डिनोमिनेटर में है, तो हम सेम नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे और सेम नंबर से डिवाइड, तो ये आपका नंबर अंदर चला जाएगा, तो आपका फाइनल आंसर आएगा root two into root five minus root five whole divided by root five का होल स्क्वायर। ये आपका बन गया root ten minus of root five whole divided by five. Root ten की वैल्यू आपको ऑलरेडी गिवन है three point one six two minus two point two three six whole divided by five. इसको अगर माइनस करोगे तो आपका आंसर आएगा point nine two six whole divided by five. और अगर इस नंबर से अगर फाइव को डिवाइड करते हो तो आपका आंसर आएगा point one eight five two. Question number third देखिए, express each one of the following with rational denominator. यहाँ पर आपको फर्स्ट पार्ट दे रखा है one by three plus root two, और आपको पता है कि अगर रूट वाली वैल्यू अगर डिनोमिनेटर में हो तो उसको हम रिमूव करेंगे with the help of rationalisation. और यहाँ पर आपकी टू टर्म दे रखी है तो इसको कैसे रिमूव करें, तो हमेशा याद रखना नीचे अगर आपके प्लस साइन दे रखा है तो that means हम इसके अपोजिट साइन से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई और डिवाइड। तो यहाँ पर आपका नंबर दे रखा था थ्री प्लस रूट टू, तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे इसके opposite sign, that means three minus root two से और थ्री माइनस रूट टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड। इसी को हम क्या बोलते हैं, rationalisation. अब थ्री माइनस रूट टू क्या होगा, वन से मल्टीप्लाई होगा तो आपका नंबर बनेगा थ्री माइनस रूट टू, क्योंकि आपको पता है कि किसी भी नंबर को अगर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नंबर इटसेल्फ आएगा। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो आपका एक फॉर्मूला बन रहा है a plus b a minus b, और आपको पता है कि ए प्लस बी और ए माइनस बी किसके बराबर होगा, a square minus b square के। तो यहाँ पर हमारा फॉर्मूला बन गया थ्री का स्क्वायर माइनस रूट टू का whole square. Three minus root two as it is, three का स्क्वायर आपका आ गया नाइन माइनस स्क्वायर क्या करेगा, रूट वाली वैल्यू को कैंसिल आउट, तो आपका बन गया टू। तो फाइनल आंसर आ गया three minus root two whole divided by nine में से टू गए तो that is equal to seven, और ये आपका आंसर बन गया in the form of fraction. Second part देखिए, आपको दे रखा है one by root six minus root five, दोनों वैल्यू आपकी विद इन रूट है। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर आपका माइनस दे रखा है, that means कि यहाँ पर हम नंबर मल्टीप्लाई करेंगे with opposite sign that is plus. तो हम root six plus root five, root six plus root five से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। न्यूमरेटर वाली वैल्यू वन से मल्टीप्लाई होगी तो आपका नंबर इटसेल्फ आएगा।
और अगर यहाँ पर अगर ध्यान से देखो तो a minus b a plus b that is equal to a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। स्क्वायर आपका क्या करेगा, रूट वाली वैल्यू को कैंसिल आउट कर देगा, तो आपका नंबर बन गया सिक्स माइनस फाइव और सिक्स में से फाइव गए वन, तो that is equal to root six plus root five आपका क्या बन गया फाइनल आंसर। नेक्स्ट बात देखिए sixteen upon root forty one minus five, तो sixteen minus root forty one minus five as it is. यहाँ पर हम root forty one plus five से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पर आपकी नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है टू और यहाँ पर सिंगल, तो ये that means तो सिक्सटीन आपका क्या होगा, दोनों टर्म से आपका मल्टीप्लाई होगा, तो ये आपका नंबर बन गया दिस होल डिवाइडेड बाय, यहाँ आपका फॉर्मूला बन रहा है a minus b a plus b that is equal to a square minus b square, तो ये आपका नंबर बन गया रूट फोर्टी वन का होल स्क्वायर माइनस फाइव का whole square, sixteen root forty one plus sixteen five जा eighty whole divided by square क्या करेगा, रूट वाली वाली को कैंसिल आउट, तो आपका नंबर बन गया फोर्टी वन माइनस फाइव का स्क्वायर आपका आएगा twenty five, sixteen root forty one plus eighty whole divided by forty one में से ट्वेंटी फाइव गएंगे तो आपका कितना आ गया सिक्सटीन। और अभी आपको बताया कि सिक्सटीन और eighty both are multiple of sixteen, तो सिक्सटीन आपका क्या होगा कॉमन, तो आपका नंबर हो गया forty one plus five upon sixteen, तो ये सिक्सटीन ने सिक्सटीन को क्या कर दिया कैंसिल आउट, तो आपका जो फाइनल आंसर आ गया वो आपका आ गया forty one plus five. Next part देखिए, आपको दे रखा है thirty upon five root three minus three root five. सबसे पहले हम जो नंबर दे रखा है उसको लिखेंगे, और आपको यहाँ पर दिख रहा है कि डिनोमिनेटर में ये आपके नंबर ऑफ टर्म टू है और बीच में माइनस साइन है, दैट मीन्स हम सेम नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे पर विद अपोजिट साइन। इस थर्टी को भी बाहर रहने देंगे और इसको विद इन ब्रैकेट रखेंगे, तो five root three plus three root five whole divided by a minus b a plus b, तो आपका एक फॉर्मूला बन रहा है, तो यहाँ पर लिखोगे फाइव रूट थ्री का whole square minus three root five का whole square. Thirty as it is, ये नंबर भी आप एज इट इज रहने दोगे, होल डिवाइडेड बाय फाइव का स्क्वायर होगा आपका ट्वेंटी फाइव, रूट थ्री का स्क्वायर होगा थ्री, तो twenty five into three seventy five minus three का स्क्वायर आएगा आपका नाइन, रूट फाइव का स्क्वायर आएगा फाइव, तो नाइन फाइव जा forty five. Thirty as it is, five root three plus three root five, seventy five में से फोर्टी फाइव जाएंगे तो आपका कितना बचेगा थर्टी, तो ये चीज़ आपकी कैंसिल आउट, तो आपका फाइनल आंसर आ गया five root three plus three root five. Next part देखिए, आपको दे रखा है one by two root five minus root three.
तो one by two root five minus root three as it is. अब यहाँ पर हम मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे सेम नंबर से विद अपोजिट साइन। तो यहाँ पर आप लिखोगे two root five plus root three whole divided by two root five plus root three. अब इस नंबर से हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नंबर इटसेल्फ, और नीचे आपका आएगा टू रूट फाइव का whole square minus root three का होल स्क्वायर। तो आपका आंसर बन गया two root five plus root three whole divided by two का स्क्वायर होगा फोर, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, माइनस रूट थ्री का स्क्वायर होगा थ्री, तो आपका फाइनल आंसर बन गया two root five plus root three whole divided by seventeen. Next part देखिए, आपको दे रखा है root three plus one whole divided by two root two minus root three. तो यहाँ पर हम सबसे पहले नंबर को लिखेंगे। अब यहाँ पर आपके दोनों टर्म आपकी क्या है विद इन रूट, तो यहाँ पर आपका माइनस साइन है, तो that means यहाँ पर हम नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे विद अपोजिट साइन और उसी नंबर से डिवाइड कर देंगे। अब यहाँ पर आपके नंबर ऑफ टर्म टू है, यहाँ पर टू है, तो that means इसको अभी हम विद इन ब्रैकेट रखेंगे और नीचे आपका फॉर्मूला बन गया a minus b a plus b a square minus b square. अब वन बाय वन हम क्या करेंगे, इस दोनों नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहले रूट थ्री आपका क्या होगा दोनों नंबर से मल्टीप्लाई, फिर आपका वन मल्टीप्लाई होगा दोनों नंबर से, होल डिवाइडेड बाय टू का स्क्वायर फोर, रूट टू का स्क्वायर टू, तो टू फोर जा एट माइनस थ्री, क्योंकि स्क्वायर क्या करेगा रूट को कैंसिल आउट, तो आपका आंसर आ गया रूट थ्री क्या करेगा रूट टू से मल्टीप्लाई करेगा तो आपका बन गया टू रूट सिक्स, क्योंकि रूट वाले नंबर आपस में विद इन रूट मल्टीप्लाई होंगे, plus root three into root three ये आपका बन गया थ्री, क्योंकि आपका सेम नंबर दो बार मल्टीप्लाई और that mean उसका स्क्वायर होगा, तो स्क्वायर क्या करेगा रूट वाली वैल्यू को कैंसिल आउट करेगा, तो आपका नंबर बन जाएगा three plus two root two plus root three as it is, क्योंकि वो आपका वन से मल्टीप्लाई हो रहा है, और नीचे आपका आंसर कितना आ गया फाइव। और अगर आप ध्यान से देखो तो कोई आपकी लाइक टर्म नहीं है, तो that means ये आपका फाइनल आंसर बन गया। नेक्स्ट पार्ट आपको दे रखा है six minus four root two upon six plus four root two. सबसे पहले हम नंबर को एज इट इज़ लिखेंगे। अब आपको पता है कि डिनोमिनेटर में आपकी वैल्यू रूट में है, तो that means हम सेम नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे विद अपोजिट साइन। तो यहाँ पर आपका प्लस है, तो हम six minus four root two से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो पैटर्न आपका सेम बन रहा है, a minus b a minus b. तो यहाँ पर हम एक्चुअल में मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, यहाँ पर हम एक फॉर्मूला लगाएंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और नीचे आपका पैटर्न बन रहा है a plus b a minus b that is equal to a square minus b का स्क्वायर।
ऊपर हमारी आइडेंटिटी लग गई ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो आपको पता है कि ए स्क्वायर प्लस बी का square minus two into A into B whole divided by thirty six minus four का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, तो आपका बन गया thirty six plus thirty two minus two six जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फोर जा forty eight root two whole divided by four. Thirty six plus thirty two आपका बन गया sixty eight minus forty eight root two whole divided by four. अब सिक्सटी एट और forty eight both are multiple of four, तो आपने फोर कॉमन लिया तो आपका आंसर आ गया seventeen minus twelve root two whole divided by four. तो फोर ने फोर को कैंसिल आउट किया तो आपका फाइनल आंसर बन गया seventeen minus twelve root two. तो ये आपका बन गया फाइनल आंसर। नेक्स्ट पार्ट देखिए, आपको दे रखा है three root two plus one whole divided by two root five minus three. तो three root two plus one whole divided by two root five as it is लिखेंगे। यहाँ पर अगर आप ध्यान से करो माइनस साइन और दैट मीन्स हम two root five plus three से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे बोथ टर्म को। ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो इसको अभी हम विद इन ब्रैकेट रखते हैं। नीचे आपका बन गया a minus b a plus b that is equal to a square minus b square. अब ये इसके क्या करेगा मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर आप लिखोगे three root two bracket two root five plus three, one आपका मल्टीप्लाई होगा two root five plus three whole divided by two का स्क्वायर फोर, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी माइनस नाइन, तो ये आपका नंबर बन गया थ्री टू जा सिक्स और रूट वाले वैल्यू आपस में मल्टीप्लाई होगी तो विद इन रूट, तो आपका बन गया six root ten plus nine root two plus two root five plus three whole divided by eleven. और कोई भी लाइक टर्म नहीं है, दैट मीन्स ये आपका क्या बन गया फाइनल आंसर। नेक्स्ट बात देखिए, b square upon root a square plus b square plus a. तो यहाँ पर हम सबसे पहले नंबर को लिखेंगे और आपको पता है कि यहाँ पर एक वैल्यू आपकी विद इन रूट है, दैट मीन्स हम इसी वैल्यू नंबर से हम मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे विद अपोजिट साइन। यहाँ पर आपका प्लस साइन दे रखा है तो हम क्या करेंगे a square plus b square minus a और a square plus b square minus a multiply करेंगे और डिवाइड करेंगे। अब ये बी स्क्वायर क्या होगा, इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो आपका नंबर बन गया b square under root a square plus b square minus A B का square whole divided by A plus B A minus B. तो फॉर्मूला बन गया आपका A square minus B square. तो यहाँ पर ऑलरेडी आपका रूट में है तो इसका स्क्वायर करोगे माइनस ऑफ ए का स्क्वायर, रूट की स्क्वायर क्या करेगा, रूट वाले को कैंसिल आउट कर देगा, तो आपका नंबर बनेगा B square root A square plus B square minus of A B का स्क्वायर होल डिवाइडेड बाय, ये आपका नंबर बन गया A square plus B square minus of A square, A square A square cancel out. अब अगेन यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोनों में से बी स्क्वायर कॉमन लेंगे तो आपका नंबर बन गया root of A square plus B square minus of A whole divided by B square, ये बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कैंसिल आउट, तो आपका फाइनल आंसर बन गया root of A square plus B square minus of A. Next question देखिए, question number four, rationalise the denominator and simplify. और फर्स्ट पार्ट आपको दे रखा है root three minus root two upon root three plus root two. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, रिमूव करेंगे रूट वाली वैल्यू को from denominator with the help of rationalisation. और आपको बताया कि अगर नीचे आपका प्लस साइन दे रखा है तो हम क्या करेंगे, विद अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे, तो आपकी एक्सप्रेशन ये बन गई। और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो ये दोनों टर्म आपकी सेम है, तो that means यहाँ पर हमारा फॉर्मूला बन सकता है root three minus root two का होल स्क्वायर अपॉन, ये बन गया आपका A plus B A minus B that is equal to A square minus B का स्क्वायर। ऊपर हम फॉर्मूला लगाएंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, वो आपका बन गया ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus of two into A into B whole divided by square क्या करेगा, रूट वाली वैल्यू को कैंसिल आउट करेगा, तो आपका बन गया three minus of two, square root वाले स्क्वायर क्या करेगा, रूट को कैंसिल आउट, तो आपका बन गया three plus two minus two. दोनों वैल्यू आपकी रूट में है तो that mean with in root आपके मल्टीप्लाई होंगे, तो आपका बन गया रूट सिक्स अपॉन नीचे आ गया वन, तो फाइनल आंसर आपका आ गया five minus two root six. Next part देखिए, five plus two root three whole divided by seven plus four root three. सबसे पहले हम क्या करेंगे, रेशनलाइज करेंगे डिनोमिनेटर वाले पार्ट को, और यहाँ पर आपका प्लस साइन दे रखा है तो that means हम मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे seven minus four root three से। अब ये दोनों टर्म आपकी क्या होगी, आपस में मल्टीप्लाई होगी, तो सबसे पहले फाइव क्या होगा, seven minus four root three को मल्टीप्लाई करेगा plus two root three multiply by seven minus four root three whole divided by, नीचे आपका पैटर्न बन गया A plus B A minus B that is equal to A square minus B square. Five seven जा थर्टी फाइव माइनस फाइव फोर जा twenty root three plus two seven जा fourteen root three minus four two जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, क्योंकि root three into root three आपका क्या बन जाएगा थ्री होल डिवाइडेड बाय सेवन का स्क्वायर होगा फोर्टी नाइन माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, तो आपका फाइनल आंसर आ गया थर्टी फाइव में से ट्वेंटी फोर का eleven minus six root three.
नेक्स्ट पार्ट देखिए, part number third, one plus root two whole divided by three minus two root two. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नीचे वाली वैल्यू को सबसे पहले रिमूव करेंगे। तो यहाँ पर आपका क्या दे रखा है माइनस, तो मैं three plus two root two से मल्टीप्लाई करूँगा और उसी टर्म से डिवाइड। ऊपर वाली वैल्यू आपकी डिफरेंट है, that means कोई पैटर्न नहीं बन रहा, तो ये वन बाय वन आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले वन आपका क्या होगा, three plus two root two को मल्टीप्लाई करेगा, plus root two three plus two root two को मल्टीप्लाई करेगा, और नीचे आपका आएगा a square minus b square. तो इसको अगर वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका नंबर आएगा three plus two root two plus root two into three मतलब three root two plus root two into root two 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 जा फोर whole divided by nine minus four two जा एट। थ्री प्लस फोर आपका बन गया सेवन और थ्री और टू आपका बन गया फाइव रूट टू और नीचे आ गया आपका वन। तो ये आपका फाइनल आंसर बन गया seven plus five root two. Next part देखिए, two root six minus root five whole divided by three root five minus two root six. सबसे पहले हम नंबर को एज इट इज़ लिखेंगे और आपको बताया कि नीचे आपकी वैल्यू दे रखे हैं नेगेटिव में, तो हम क्या करेंगे, सेम नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे विद अपोजिट साइन। तो यहाँ पर आपका माइनस दे रखा है, तो दैट मीन्स हम three root five plus two root six से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे। ऊपर अभी हम विद इन ब्रैकेट एक एक टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे। टू रूट सिक्स आपका मल्टीप्लाई होगा three root five plus two root six से, minus root five bracket three root five plus two root six whole divided by, नीचे आपका फॉर्मूला बन गया a square minus b square. ये आपका नंबर बनेगा थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फाइव जा thirty plus root into root six same value है तो दैट मीन आपका बन गया सिक्स और टू टू जा फोर, सिक्स फोर जा twenty four minus root five into root five five, five three जा fifteen minus two root five six जा थर्टी होल डिवाइडेड बाय, यहाँ पर आपका बन गया three square nine, nine five जा फोर्टी फाइव माइनस टू का square four, four into six twenty four, six root thirty minus two root thirty, तो ये आपका बन गया four root thirty plus twenty four में से फिफ्टीन गए तो आपका बन गया nine whole divided by forty five में से ट्वेंटी फोर जाएंगे तो आपका बनेगा ट्वेंटी वन। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। इस पार्ट आपको दे रखा है four root three plus five root two whole divided by root forty eight plus root eighteen.
सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस रूट वाली वैल्यू को सिंप्लीफाई करेंगे विद प्राइम नंबर्स। तो आपको पता है कि 48 आपका कैसे बना होगा, 16 into three plus root eighteen आपका बना होगा नाइन मल्टीप्लाई बाय टू, तो ये आपका नंबर बन गया four root three plus five root two whole divided by sixteen is a perfect square number, तो ये आपका बाहर आ गया नंबर, तो four root three plus three root two. अब आफ्टर सिंप्लीफाई करके भी आपका नंबर विद इन रूट है, तो that means हम rationalisation करेंगे और यहाँ पर आपका प्लस साइन दे रखा है, तो that means हम यहाँ पर विद अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। अब ये दो नंबर आपके क्या होंगे, मल्टीप्लाई होंगे, क्योंकि आपका कोई पैटर्न नहीं बन रहा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फोर रूट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे four root three minus three root two से, प्लस फाइव रूट टू आपका मल्टीप्लाई होगा four root three minus three root two से, होल डिवाइडेड बाय, यहाँ आपका पैटर्न बन रहा है a plus b a minus b that is equal to four root three का whole square minus three root two का whole square. Four root three into four root three, four four जा sixteen, root three into root three three, तो सिक्सटीन थ्री जा आपका आ गया फोर्टी एट माइनस थ्री फोर जा ट्वेल्व और ये आपके विद इन रूट मल्टीप्लाई होंगे तो थ्री टू जा सिक्स प्लस फाइव फोर जा twenty root six minus five three जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी होल डिवाइडेड बाय ये आपका नंबर बन गया forty eight minus of eighteen. Forty eight में से थर्टी गए तो आपका आ गया एटीन, ट्वेंटी में से ट्वेल्व गए तो आपका बन गया eight root six whole divided by thirty. अब दोनों नंबर आपके टू के मल्टीपल है तो टू कॉमन लोगे तो अंदर बचेगा आपका nine plus four root six whole divided by thirty. तो आपका आंसर आ गया nine plus four root six whole divided by fifteen. Next part आपको दे रखा है two root three minus root five whole divided by two root two plus three root three. तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सेम नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे विद अपोजिट साइन। यहाँ पर आपका साइन दे रखा है प्लस, तो हम यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे विद नेगेटिव साइन से, तो आपका नंबर बनेगा two root two minus three root three, two root two minus three root three. अभी ऊपर आपका पैटर्न नहीं बन रहा है, that means ये वन बाय वन आपका इसमें मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पर आप लिखोगे two root three bracket two root two minus three root three minus of root five bracket two root two minus three root three whole divided by, नीचे आपका फॉर्मूला बन गया a plus b a minus b that is equal to two root two का whole square minus three root three का होल स्क्वायर।
ये आपका नंबर दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो आपका आंसर आएगा four root six minus three two जा सिक्स, सिक्स थ्री जा eighteen minus two root ten minus minus plus three root fifteen, क्योंकि आपके ये दोनों नंबर विद इन रूट है तो ये आपके विद इन रूट मल्टीप्लाई होंगे, होल डिवाइडेड बाय टू का स्क्वायर फोर, रूट टू का स्क्वायर टू, तो फोर टू जा एट माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। तो आपका आंसर बन गया four root six minus eighteen minus two root ten plus three root fifteen whole divided by minus of nineteen. अब ऊपर कोई लाइक टर्म नहीं है, बट नीचे आपका नेगेटिव साइन है तो माइनस साइन हम क्या करेंगे ऊपर लेके जाएंगे और जोन से साइन आपके पॉजिटिव है वो आपके नेगेटिव बन जाएगा, जो आपके नेगेटिव है वो आपके पॉजिटिव। तो जैसे आपका ये माइनस एटीन है तो ये सबसे पहले लिखा जाएगा क्योंकि आपका प्लस हो गया, plus two root ten minus four root six minus three root fifteen whole divided by nineteen. तो ये आपका बन गया फाइनल आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, सिंप्लीफाई और फर्स्ट पार्ट आपको दे रखा है। तो यहाँ पर आपकी दो टर्म दे रखी हैं और दोनों के टर्म के नीचे आपके वैल्यू रूट में दे रखी हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, वन बाय वन टर्म पर rationalisation टर्म लगाएंगे और डिनोमिनेटर में से रूट वाली वैल्यू को रिमूव करेंगे। तो आपकी फर्स्ट वैल्यू दे रखे है root five plus root three upon root five minus root three. हम इसी को क्या करेंगे, rationalisation करेंगे तो root five plus root three plus root five plus root three से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव साइन है। प्लस यहाँ पर आपका नंबर दे रखा है root five minus root three whole divided by root five plus root three, इसको मल्टीप्लाई करेंगे root five minus root three upon root five minus root three से क्योंकि यहाँ पर आपका प्लस साइन दे रखा है। A plus B A plus B, तो यहाँ पर आपका एक पैटर्न बन रहा है तो यहाँ पर हम लगाएंगे root five plus root three का whole square divided by A minus B A plus B, तो यहाँ पर आपका फॉर्मूला बन गया A square minus B square plus यहाँ पर भी आपका एक पैटर्न बन रहा है तो यहाँ पर लिखोगे root five minus root three का होल स्क्वायर और नीचे आपका बन गया रूट फाइव का whole square minus root three का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर आप फॉर्मूला खोलोगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो आपको बताया कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस बी का square plus two into A into B whole divided by, ये आपका बन गया फाइव माइनस थ्री प्लस यहाँ पर आप फॉर्मूला लगाओगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two into A into B whole divided by five minus three.
रूट फाइव का स्क्वायर हो गया आपका five plus three plus two root fifteen upon two plus five plus three minus two root fifteen whole divided by two. तो यहाँ पर आपके दोनों की डिनोमिनेटर वैल्यू सेम है, तो that mean यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे तो आपका नंबर बनेगा five plus three plus two root fifteen plus five plus three minus two root fifteen whole divided by two. तो टू रूट फिफ्टीन और प्लस वाला कैंसिल आउट हो गया, five plus three eight, eight plus eight sixteen, तो आपका आंसर आ गया sixteen upon two that is equal to eight. Second part देखिए, आपको तीन टर्म दे रखे और तीनों के डिनोमिनेटर में रूट वैल्यू है, तो that mean इसको वन बाय वन हम क्या करेंगे, rationalisation लगाएंगे और डिनोमिनेटर में से रूट वाली वैल्यू को रिमूव करेंगे। तो यहाँ पर आपका जो फर्स्ट टर्म दे रखा है टू प्लस रूट थ्री, तो हम इसको विद अपोजिट साइन से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई और divide, plus two by root five minus root three दे रखा है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे root five plus root three से, plus one by two minus root five दे रखा है तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे two plus root five whole divided by two plus root five. तो इसको नंबर को अगर हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका नंबर इटसेल्फ आएगा और नीचे आपका बन गया a plus b a minus b, a square minus b square, तो आपका बन गया टू का स्क्वायर माइनस ऑफ रूट थ्री का होल स्क्वायर प्लस टू आपका इन दोनों नंबर से मल्टीप्लाई होगा तो इसको हम विद इन ब्रैकेट रखेंगे तो आपका नंबर आ गया root five plus root three upon root five का whole square minus of root three का whole square plus two plus root five as it is, नीचे आपका बन गया टू का square minus of root five का होल स्क्वायर। ये नंबर आपका अभी एज इट इज रहेगा और नीचे आपका बन गया four minus three plus two bracket root five plus root three whole divided by five minus three plus two plus root five, नीचे आपका बन गया फोर माइनस ऑफ फाइव। फोर में से थ्री गए वन, तो डैट में इसको हम विद इन, तो यहाँ पर आपका बन गया two minus root three plus five में से थ्री गए टू, टू का टू से कैंसिल आउट, तो ये आपका बन गया root five plus root three. Four में से माइनस फाइव गए तो माइनस वन, तो माइनस यहाँ लिखोगे और within bracket two plus root five. तो ये स्टेप आपको दोबारा समझा देता हूँ। फोर में से थ्री गए वन, तो इस करके मैंने यहाँ पर वन नहीं लिखा। फाइव में से थ्री गए टू, टू को टू से कैंसिल आउट किया तो यहाँ पर आपका क्या आ गया वन। फोर में से फाइव के माइनस वन, माइनस वन को मैंने ऊपर डिस्ट्रीब्यूट किया तो प्लस माइनस आपका क्या बन गया माइनस, और मैंने यहाँ पर दो टर्म थी तो इस करके इसको भी ब्रैकेट में रखा है।
तो अगर हम ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो आपका बनेगा two minus root three plus root five plus root three minus two minus of root five. अब इसको सॉल्व करते हैं, minus root three plus root three cancel out, plus root five minus root five cancel out, minus two plus two cancel out. तो आपका फाइनल आंसर कितना आ गया। थर्ड पार्ट देखिए, आपको दे रखा है two by root five plus root three plus one by root three plus root two minus three by root five plus root two. तीनों टर्म आपकी विद इन रूट में है, तो हम क्या करेंगे, वन बाय वन तीनों को सॉल्व करेंगे बाय यूजिंग rationalisation. तो two by root five plus root three आपको दे रखा है, तो यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे root five minus root three upon plus one by root three plus root two, यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे root three minus root two से, minus three times root five plus root two multiply by root five minus root two. यहाँ पर आपकी दो टर्म है, यहाँ पर सिंगल टर्म है, तो इसको हम विद इन ब्रैकेट रखेंगे अभी। नीचे आपका बन गया a plus b a minus b that is equal to root five का होल स्क्वायर माइनस रूट थ्री का होल स्क्वायर प्लस, इसको अगर वन से मल्टीप्लाई करोगे तो नंबर इटसेल्फ आएगा, और नीचे आपका बन गया रूट थ्री का whole square minus of root two का whole square minus three times root five minus root two, नीचे आपका बन गया रूट फाइव का whole square minus of root two का whole square, two times root five minus root three whole divided by, ये आपका बन गया five minus three plus root three minus root two upon नीचे आपका बन गया three minus two minus three root five minus root two, नीचे आपका बन गया फाइव माइनस टू। ये आपका नंबर बन गया two bracket root three two bracket root five minus root three upon two plus root three minus root two upon one minus three times root five minus root two upon three. Two ने टू को कैंसिल आउट किया, थ्री ने थ्री को कैंसिल आउट किया। आप क्या करेंगे, ब्रैकेट ओपन, तो आपका नंबर बनेगा root five minus root three plus root three minus root two. अब यहाँ पर आपका माइनस साइन है तो साइन आपके चेंज करेगा, तो जो आपका पॉजिटिव और नेगेटिव, जो नेगेटिव है वो आपका पॉजिटिव, तो आपका फाइनल आंसर बन गया रूट टू में से root two cancel out, root five में से रूट फाइव, ये चीज़ आपके कैंसिल आउट, तो आपका फाइनल आंसर बन गया जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number six, in each of the following determine rational number a and b, और आपको फर्स्ट पार्ट दे रखा है ये तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे और देन उसको रिलेट करेंगे राइट हैंड साइड से। तो आपको लेफ्ट हैंड साइड आपको गिवन है root three minus root one upon root three plus one और आपकी वैल्यू डिनोमिनेटर में रूट वाली होती है, दैट मीन सबसे पहले हम यहाँ पर rationalisation करेंगे और डिनोमिनेटर में से रूट वाली वैल्यू को रिमूव करेंगे और यहाँ पर आपका साइन दे रखा है प्लस, तो दैट मीन उसके हम अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। और यहाँ पर आपका एक पैटर्न बन गया a minus b a minus b, तो यहाँ पर बन गया रूट थ्री माइनस वन का whole square whole divided by a square minus b square. A minus b का होल स्क्वायर आपको पता है क्या होता है, a square plus b square minus of two a b whole divided by three minus of one. Root three का स्क्वायर होगा आपका three plus one minus of two root three whole divided by two. Three plus one आपका हो गया four minus two root three upon two. दोनों आपके नंबर टू के मल्टीपल है तो हम टू कॉमन लेंगे तो आपका नंबर बन गया two minus root three whole divided by two, two से टू कैंसिल आउट, तो आपका फाइनल आंसर आ गया टू माइनस रूट थ्री। ये आपकी वैल्यू आ गई लेफ्ट हैंड साइड की। अब इसी नंबर को हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे राइट हैंड साइड से। तो यहाँ पर आपका दे रखा है a minus b root three, ये आपका विदाउट रूट वैल्यू है तो ए यहाँ पर है तो यहाँ पर आपका टू है तो दैट मीन्स ए आपका बराबर आ गया टू के। Minus root three minus b root three मतलब माइनस रूट थ्री बराबर है माइनस बी रूट थ्री के। रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट तो बी की वैल्यू कितनी बन गई, वन बन गई। तो that means the value of a and b is two and one respectively. Second part देखिए, आपको दे रखा है four plus root two upon two plus root two बराबर है ए माइनस रूट बी के। तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे और देन कंपेयर करेंगे राइट हैंड साइड से। यहाँ पर आपको वैल्यू दे रखा है four plus root two upon two plus root two और आपके डिनोमिनेटर में रूट वाली वैल्यू है, दैट मीन इसको सबसे पहले हम रिमूव करेंगे तो इसके अपोजिट साइन से हम मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पर आपका कोई पैटर्न नहीं बन रहा तो यहाँ पर वन बाय वन हम दोनों टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आपका मल्टीप्लाई होगा टू माइनस रूट टू से प्लस रूट टू आपका मल्टीप्लाई होगा टू माइनस रूट टू से और नीचे आपका नंबर बन गया टू का square minus of root two का होल स्क्वायर। फोर टू जा eight minus of four root two plus two root two minus of two, क्योंकि root two into root two two whole divided by four minus of two. Eight में से टू गए तो आपका आ गया six minus four root two plus root two तो minus two root two whole divided by two. दोनों नंबर आपके टू के मल्टीपल है तो टू कॉमन लिया तो आपका आ गया three minus of root two और टू आपका नीचे कैंसिल आउट हो गया। अब हम इसको रिलेट करेंगे राइट हैंड साइड से तो यहाँ पर आपका पैटर्न दे रखा है ए माइनस रूट बी के। ये आपकी नॉन रूट वैल्यू है, यहाँ पर भी आपका ए नॉन रूट वैल्यू है तो दैट मीन्स ए बराबर आ गया थ्री के।
माइनस रूट टू को हमने रिलेट किया माइनस रूट बी से, माइनस से माइनस कैंसिल आउट, तो रूट टू आ गया आपका रूट बी के। दोनों साइड आपका रूट है, that means यहाँ पर हम करेंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो आपका रूट टू का होल स्क्वायर बराबर हो गया रूट बी के होल स्क्वायर के, तो आपका बी बराबर आ गया टू के, तो मतलब ए की वैल्यू आ गई आपकी थ्री और बी की वैल्यू आ गई आपकी टू। नेक्स्ट पार्ट देखिए, three plus root two upon three minus root two बराबर है a plus b root two के। तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे, तो three plus root two upon three minus root two. अब डिनोमिनेटर में आपका रूट वाली वैल्यू है तो मतलब रेशनलाइज करेंगे विद अपोजिट साइन। तो यहाँ पर आपका पैटर्न बन गया थ्री प्लस रूट टू का होल स्क्वायर और नीचे आपका बन गया a minus b a plus b that is equal to a square minus of b square. और ए प्लस बी का होल स्क्वायर आपको पता है कि ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two into a into b whole divided by nine minus of two. Three का स्क्वायर होगा आपका नाइन प्लस रूट टू का स्क्वायर होगा टू प्लस थ्री टू जा six root two whole divided by seven. तो आपका आंसर आ गया eleven plus six root two by seven. और अगर मैं दोनों वैल्यू को अलग अलग लिखूँ तो आपका आंसर आएगा eleven by seven plus six by seven root two. अब हम इसी वैल्यू को रिलेट करेंगे राइट हैंड साइड से, तो राइट हैंड साइड आपको दे रखा है a plus b root two बराबर है eleven by seven plus six by seven root two के। यहाँ पर ए है, यहाँ पर eleven by seven that is equal to a आ गया आपका इलेवन बाई सेवन। यहाँ पर आपका प्लस बी रूट टू है, यहाँ पर six by seven root two है, तो अगर मैं दोनों को एक साथ लिखूँ तो, तो आपका बी की वैल्यू आ गई सिक्स अपॉन सेवन। तो मतलब final answer of a and b is eleven by seven and six by seven. Next बात देखिए, five plus three root three upon seven plus four root three बराबर है a plus b root three के। तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर आप लिखोगे five plus three root three divided by seven plus four root three. यहाँ पर आपकी डिनोमिनेटर वैल्यू रूट में है तो that means rationalise करेंगे विद अपोजिट साइन। ऊपर आपका कोई पेयर नहीं बन रहा तो that means five आपका मल्टीप्लाई होगा seven minus four root three, three root three आपका मल्टीप्लाई होगा सेवन माइनस फोर रूट थ्री से, whole divided by a plus b a minus b आपका फॉर्मूला बन गया a square minus b square.
तो आपका नंबर बन गया फाइव सेवन जा thirty five minus five four जा twenty root three plus twenty one root three minus root three into root three three, three three जा नाइन, फोर नाइन जा thirty six, whole divided by forty nine minus of forty eight. Thirty five minus thirty six आपका बन गया minus one, twenty one root three में से माइनस ट्वेंटी रूट थ्री गए तो आपका बन गया plus one root three whole divided by one. अब हम क्या करेंगे, इसको रिलेट करेंगे इससे, तो आपका बन गया minus one plus root three बराबर हो गया a plus b root three से। और अगर हम कंपेयर करते हैं दोनों को तो ए की वैल्यू आपकी बन गई माइनस वन और बी की वैल्यू बन गई आपकी प्लस वन। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। नेक्स्ट पार्ट देखिए, आपको दे रखा है root eleven minus root seven upon root eleven plus root seven बराबर है a minus b root seventy seven. तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे। तो root eleven minus root seven whole divided by root eleven plus root seven, और आपका डिनोमिनेटर में रूट वाली वैल्यू है तो हम विद अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। और ऊपर आपका पैटर्न बन रहा है a minus b a minus b that is equal to root eleven minus root seven का होल स्क्वायर, और नीचे आपका फॉर्मूला बन गया a plus b a minus b root eleven का whole square minus root seven का होल स्क्वायर। ऊपर बन गया आपका ए माइनस बी का whole square that is equal to root eleven का होल स्क्वायर प्लस रूट सेवन का whole square minus two into root eleven into root seven whole divided by, ये आपका बन गया इलेवन माइनस सेवन, ये आपका बन गया eleven plus seven minus two root seventy seven whole divided by four. Eleven plus seven हो गया आपका eighteen minus two root seventy seven whole divided by four. अब हम क्या करेंगे, एलसीएम को ब्रेक करेंगे तो ये आप लिख सकते हो eighteen by four minus two by four root seventy seven, तो आपका आंसर आ गया nine by two minus one by two root seventy seven. अब हम इसको रिलेट करेंगे राइट हैंड साइड से, तो आपकी वैल्यू दे रखी है a minus b root seventy seven बराबर है nine minus nine by two minus half root seventy seven. तो अगर हम इन दोनों को रिलेट करते हैं तो ए की वैल्यू आपकी बन गई नाइन बाई टू और बी की वैल्यू आपकी बन गई वन बाई टू, क्योंकि वहाँ पर भी आपका माइनस साइन है, यहाँ पर भी माइनस साइन, तो that mean root seventy seven root seventy seven, तो यहाँ पर आ गया हाफ और बी की वैल्यू बन गई आपकी one by two. Next part देखिए, आपको दे रखा है four plus three root five upon four minus three root five बराबर है a plus b root five के। तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे, तो आपका नंबर बनेगा four plus three root five whole divided by four minus three root five. अब आपका डिनोमिनेटर में रूट वाली वैल्यू है तो that means हम विद अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे।
और ऊपर अगर आप ध्यान से देखो तो आपका पैटर्न सेम बन गया, तो that mean इसकी जगह हम लिख सकते हैं four plus three root five का whole square divided by a minus b a plus b. तो यहाँ पर आपका फॉर्मूला बन गया फोर का square minus three root five का whole square. A plus b का होल स्क्वायर आपको बताया कि ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two into a into b whole divided by four का स्क्वायर आपका आएगा सिक्सटीन माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव बराबर है फोर का स्क्वायर हो गया आपका sixteen plus forty five plus two three जा सिक्स, सिक्स फोर जा twenty four root five whole divided by forty five में से अगर सिक्सटीन जाएंगे तो आपका बनेगा माइनस ऑफ ट्वेंटी नाइन। तो ये आपका बन गया sixty one plus twenty four root five whole divided by minus twenty nine. अब एलसीएम को अलग अलग लिखेंगे तो आपका आंसर आएगा minus sixty one by twenty nine minus twenty four upon twenty nine root five. अब इसको रिलेट करेंगे इस राइट हैंड साइड से तो आपका नंबर बनेगा a plus b root five बराबर है minus sixty one upon twenty nine minus twenty four upon twenty nine root five. तो अगर हम इन दोनों को रिलेट करेंगे तो आपकी ए की वैल्यू बन गई minus sixty one upon twenty nine and b की वैल्यू बन गई आपकी minus twenty four upon twenty nine. Question number seventh, find the value of six by root five minus root three, it being given that root three बराबर है one point seven three two and root five बराबर है टू पॉइंट टू थ्री सिक्स। आपको वैल्यू निकालनी है six upon root five minus root three की, और आपने डायरेक्टली इन दोनों की वैल्यू को यहाँ पुटअप नहीं करना। सबसे पहले आप क्या करोगे, इसको सिंप्लीफाई करोगे, और आपको पता है कि अगर कभी भी डिनोमिनेटर में रूट वाली वैल्यू हो तो उसको हम रिमूव करते हैं with the help of rationalisation. तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसको सिंप्लीफाई करेंगे, तो विद अपोजिट साइन से हम ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। तो ये आपका नंबर बन गया six times root five plus root three whole divided by, यहाँ पर आपका फॉर्मूला बन गया a minus b a plus b that is equal to a का स्क्वायर माइनस ऑफ बी का स्क्वायर। तो आपका नंबर बन गया six times root five plus root three whole divided by five minus three, और फाइव में से थ्री गया आपका आ गया टू। ये टू क्या करेगा, इसको कैंसिल आउट, तो ये आपका बन गया three times root five plus root three. अब हम क्या करेंगे, जो वैल्यू आपको दे रखे है उसको यहाँ पर ऐड करेंगे, देन उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आपका नंबर बनेगा two point two three six plus one point seven three two.
तो आपका एडिशन होने के बाद नंबर बन गया three multiply by three point nine sixty eight और अगर हम इसको थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका आंसर आएगा eleven point nine zero four. Next question देखिए, question number eight, find the value of each of the following correct to three places of decimal, it being given that root two, root three, root five और रूट सिक्स और रूट टेन की आपको वैल्यू दे रखी है और आपको फर्स्ट पार्ट दे रखा है three minus root five upon three plus two root five. आपने इन वैल्यू को डायरेक्टली यहाँ पुट अप नहीं करना। सबसे पहले हम क्या करेंगे, रिमूव करेंगे रूट वाली वैल्यू को from denominator with the help of rationalisation, then after simplification हम उस वैल्यू को यहाँ पुट अप करेंगे। तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो आपका नीचे आपका दे रखा है three plus two root five, तो हम इसके अपोजिट साइन से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई और डिवाइड। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपका कोई पैटर्न नहीं बन रहा है तो that means one by one हम इन दोनों नंबर को इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आएगा three multiply by three minus two root five minus root five आपका मल्टीप्लाई होगा three minus two root five से, और नीचे आपका नंबर बन गया a plus b a minus b that is equal to a square minus two root five का होल स्क्वायर। तो अगर इसको इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका आंसर आएगा nine minus six root five minus three root five minus minus plus five two जा टेन होल डिवाइडेड बाय थ्री का स्क्वायर आएगा आपका नाइन माइनस टू का स्क्वायर फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो आपका आंसर आ गया ten plus nine nineteen minus nine root five upon minus of eleven. Nineteen minus nine multiply by root five की वैल्यू दे रखे है two point two three six zero whole divided by minus of eleven, तो आपका आंसर बन गया तो nineteen minus twenty point one twenty four whole divided by minus of eleven. तो माइनस करने के बाद आपका आंसर आएगा minus one point one two four whole divided by minus eleven. तो अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट, तो फाइनल आंसर आ गया zero point one zero two one. तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। सेकंड पार्ट देखिए आपको दे रखा है one plus root two upon three minus two root two. तो सबसे पहले हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपका डिनोमिनेटर में रूट दे रखा है तो मतलब उसके अपोजिट साइन से हम मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पर आपका कोई पैटर्न नहीं बन रहा, that mean इसको वन बाय वन मल्टीप्लाई करेंगे तो वन मल्टीप्लाई होगा three plus two root two plus root two आपका मल्टीप्लाई होगा three plus two root two whole divided by a minus b a plus b. तो यहाँ पर आपका पैटर्न बन गया थ्री का square minus of two root two का होल स्क्वायर। तो three plus two root two as it is plus three into root two three root two plus root two into root two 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 जा फोर होल डिवाइडेड बाय थ्री का स्क्वायर होगा आपका नाइन माइनस टू का स्क्वायर फोर, फोर टू जा एट।
थ्री प्लस फोर आपका बन गया seven plus five root two whole divided by one, तो आपका आंसर आ गया seven plus five root two. अब यहाँ पर आप रूट टू की वैल्यू को पुटअप करोगे तो आपको वैल्यू दे रखी है five multiply by one point four one four two. तो सबसे पहले आप फाइव को इससे मल्टीप्लाई करोगे, आपका आंसर आएगा सेवन पॉइंट जीरो सेवन वन, और अगर हम इन दोनों को ऐड करते हैं तो आपका आंसर आएगा फोर्टीन पॉइंट जीरो सेवेंटी वन। तो ये था आपका एक्सरसाइज 3.2 के लेवल 1 का इजी सोल्यूशन। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है और अगर आपके कंसेप्ट क्लियर हो गया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखें, क्योंकि हम डेली वीडियो अपलोड कर रहे हैं जिनकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं जल्द आपको नेक्स्ट वीडियो में।